विदान सबा चुनाओं में भगवान फूरा से कॉंग्रेस के केदा सिंग डावर ने लगाता और दुसरी बार एतिहासिक जीत हसिल कर भाजपा उम्मिद्वार चंदर सिंग वासकले को हराया है वहीं कॉंग्रेस उम्मिद्वार डावर को सेगाउं विकास खंड से सबसे अधिक करीब 19,000 वोटों की बड़त मिलने पर आज खाम खेडा रोड से डैविस्री लालबाई फूलबाई मातजी मंदिर परिसर तक विशाल जूलूस ढोल ताशे गुलाव व आतिश बाजी के देखते हुए विधायक डावर भी थिरकने से अपने आपको नहीं रोप पाए हटीले रंजीत हनुमान मंदीर पहुशने पर संत स्री सिताराम बाबा ने विधायक डावर का शाल श्रीफल से समान किया विजाई जिलूस का समापन प्रसिद देविस लालबे पुलबे मतज मंदिर में पूचा अर्चना के साथ हुआ रैली में नफरत के बाजार में महबत की दुकान फिर खुल गई के कट आउट चाहे रहे सेगावास से संजेज जैसवर किल पोड़ आप ने भगवान पुरा विदान समा में दुसरी बार एतियासिक जीत हासिल किये इसको लेकर आप क्या कहना जाएंगे इसको टोर पे यह जीत इस छेत्र की जनता और कारेकरताओं की मेर्द और इसके लिए मैं कहना जाएंगा कारे करता हूं की अठक मेहनत और लिए, पूरी कांगरेज परटी की चला है। सेगाव 11 खंड की प्रमुक मांग जो लंबे वर्सों से लंबित पड़िया महाविद्ध्यालई की इसको लेकर आप क्या प्रयास करेंगे निस्थित तोर पे हमारे सेगाव ब्लाग की बांग बहुत महत्पून है पिछले दिनों हम पिछले सरकार के टाइम में हमने प्रयास किया था और यहाँ पे महाविद्ध्यालई खोलने की सूसी में नामदर देख रहा है लेकिन पिछले दिनों जो शुरुआत की गई थी हमारे छेत्रे के सेगाव में छात्रों की कम दर्जे संक्या होने की वज़े से वो घरगोन कालेज से संबंद रखा गया है मेरा यह प्रयास है कि इसको सोतंत्र कालेज आने वाले समझ में कराके हमारे चेत्रे के युवा साथियों को विद्यार्तियों को उसकी सोगाती हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुले